तो हे गाईज मैं आज फिर से एक कोशन का आपको आंसर यहां पर देने वालूँ कि आपके दिमाग में भी यह बालग कोशन जरूर से आता हुगा कि क्या भाई जो इस तरीके के सौंग को अपलोड करते हैं तो क्या भाई इन लोगों को कोई copyright related issue नहीं आता है इनको copyright claim नहीं आता है क्या भाई इसी वीडियो में मैं आपको इसी कोशन का आंसर देने वाला हूँ तो चलिए तब सब वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाई सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब भी कोई भी बंदा किसे भी original song को उठा कर इस तरीकी के versions में उसको convert करकर upload करता है सभी music platform पर तो उसको music platform पर तो कोई भी issue नहीं आता है copyright का जब तक कि जो उस song का original creator है उसका artist है उसका singer है उसको problem जब तक ना हो अगर उसको problem है तो वहाँ पर उसको copyright issue आएगा और उसको उपर legal action भी हो सकता है और उसका song जाए वो यहाँ पर reject हो सकता है टेक डाउन हो सकता है अगर योट्यूब की तो भाई योट्यूब पर आपको copyright का issue आता है मैं आपको बताता हूँ 99% लोग को यहाँ पर copyright का issue आएगा अगर वो इस तरीकी के versions में उस song को बनाकर upload करेंगे तो सब सब्सक्राइब मैं आपको proof देता हूँ देखो अगर यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं कि एक screenshot के साथ इस बंदे ने इस song का यहाँ पर लूफी वर्जन, sloard वर्जन या फिर लिवर वर्जन आप कुछ भी इसको कह सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब चैनल पर बनाकर इसको डाला और इसका अगर आप description चेक करेंग उस पर आपको original song का copyright claim यहाँ पर आ जाएगा और कुछ ऐसी 0.01% कोई website है जो कि भाई ऐसी songs पर भी content idea आपको sharing में provide करती है यानि कि जिसका original song है 50-50 sharing के हिसाब से ऐसी content idea आपको provide करती है और उसके बार में मुझे जानकर ही नहीं है क्योंकि भाई बहुत ही कम यानि कि अगर आप 100 लोग इस तरीके song को create करते हैं तो उसमें से एक ही person को वेb site के बारे मैं पता है मुझे इसलिए नहीं पता है अगर आपको पता है तो comment जरूर से कर देना अगर आप इस तरीके song बनाते हैं जिससे की viewers को help हो सके मुझे इसलिए नहीं पता है क्योंकि मैं इस तरीके song के वर्दन यहाँ पर उस song को create करका upload कर दे और मैं आपको फिट से और चीज़ बता जाता हूँ जो कि यहाँ पर bonus point आपके लिए कि जो इस तरीके songs बनाते हैं जैसे की लूफी, reverb या फिट स्लोट या remix तो इस तरीके songs को भी हर कोई distribution website upload नहीं करती है कुछ specifics जो websites हैं वो ही यहा आते हैं तो आप कौन सी distribution website के थूरू सभी music platform पर upload बढ़ी ऐसा निसे कर सकते हैं तो उस पर मैंने एक separated playlist बनाई होई है and separated एक अलग video भी बनाई होई है तो उस वीडियो को जरूर से watch कर लेना उस पर मैंने बताया था उन website का नाम जो कि इस तरीके songs को upload करती हैं तो I hope यो कि आपको दिमाग में यह वाला जो question होगा कि आप जो इस तरीके songs को create करते हैं उनको copyright issue आता है या नहीं आता है तो मैंने वह यहाँ पर solve कर दिया होगा clear कर दिया होगा तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यह वीडियो को like करना बिल्कुल से मत भूला करो and like, comment, share, subscribe, share करके सभी platform पर सभी जितने भी आपके new artist हैं उनको भी जरूर से share कर जाया करो जिससे कि मेरा motivation भी बढ़ जाया है उनको अपने मतलब से जानकारी भी मिल जाया और सही जानकारी मिल जाया and comment करके यह जरूर से पताय करो कि कि आपको अगली वीडियो के topics क्या चाहिए या फि झाल